हेलो फ्रेंड्स तो आज हम आपको दिखा रहे हैं एक लगजरी बाथ रूम जो किस तरह होता है तो आई एम दिखाते हैं तो सबसे पहले जैसे हम एंटर करते हैं तो यह देसकते हैं यहां पर काउंटर टॉप लगा हुआ है और सामझे तो यहां पर वाश्वेशन डावेट इसमें फ्लो बहुत ही अच्छी आता है जेकवार का लगा हुआ है यह देख सकते हैं जेगवार के हैं लेरिक मोड़ल है है को पक्तार पाफचा अ्यम इससे लाब है इधे जिए लगा हई हम कि भी बड़िया होर्य है यह जगवार का लगा हुआ है यहां से जैक दीआ वह उसके लाब यहां से फ्लस एकिव उसके लिए यहां वागव हा उप्रशा घरहेज सकते हैं इसके बाद हेहां रेचानल इस तरफ दे सकते हैं और सामनी तरफ से लगा हूब है यह दे सकते हैं रैक भी बहुत भी बढ़िया अलाजवाब है तो आप लुए पाहन लगा हूब है और सबसे टॉप की बात करें तो यहां पर नहाने के लिए सकते हैं 3-way divator का यूज क्या हुआ है जिसमें hot tanky and fresh तीनों पानी आएगा और यहां पर स्पाउट है इस तरह की स्पाउट लेना चाहिए रिजन है कि आप कर भी चुबेंगा नहीं और यह जो बटन है वह हैं जावर के लिए और इसके बाद देख सकते हैं यहां पर जो है नहीं कि देखे सामने के तरफ से और इसको बटन दखाके न इसकी जितनी हैट करना मोजाक से लगाया हुआ है और यहां पर आपका शेंपू शाबून बगाना कुछ भी रख सकते हैं डेकुरेशन पर पर से इस तरह से बहुत नाची और सामने नीचे काउंटर टॉप के ऊपर ही देख सकते हैं यह मारवल पीस है टाइल्स उसी को ग्रेटिंग करके देख सक है तो इसमें बहुत अच्छा प्रोविजन यह होता है कि साफस्पाई रहता है तो हाइजिन रहता है इस तरह की वास्ट बनाना चाहिए बात करें तो बहुत इस नीचे तरह यह देकुरेशन के लिए आप नहीं से टॉल बरहारा रख सकते हैं और यहां पर सॉप लिग में इसमें कितनी कॉस्टिंग आती है और यह देशे दे नीचे दरब से सामरे तरब से से कुछी तरश भीव है तो मैं दिखा देता हूं